हेलो दोस्तों, मैं prashant examrays की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं NCL में कंडक्ट कराए जाने वाले सभी एग्जाम के लिए मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन है सिलेक्टेड क्वेश्चन है और एग्जाम पे पूछे जाने की पूरी पॉसिबिलिटी है। प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो सके। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। किसी संख्या के पंद्रह गुना में तेईस जोड़ने पर नौ सौ तेईस प्राप्त होता है, वह संख्या कौन सी है? सबसे पहले हमने माना कि वह संख्या x है, ठीक है, x हमने मान लिया। इसके बाद बोल रहा उस संख्या का पंद्रह गुना में तेईस जोड़ना है, तो उसी टाइप से लिखिए, उस संख्या का पंद्रह गुना ये हो गया, उसके बाद उसमें तेईस जोड़ना है, ये तेईस जोड़िए तो कितना प्राप्त होता है, नौ सौ तेईस, यहाँ पे नौ सौ तेईस है, नौ सौ तेईस प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, फिर से लिख दिए पंद्रह एक्स प्लस तेईस बराबर नौ सौ, नौ सौ तेईस। ठीक है, इतना आपको प्राप्त हो गया, बस क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब क्या करना है, पंद्रह एक्स तेईस का पक्षांतर कर देंगे, पंद्रह एक्स बराबर नौ सौ तेईस माइनस तेईस, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा दोस्तों, पंद्रह एक्स बराबर नौ सौ, अर्थात एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, जब नौ सौ में पंद्रह का भाग जाएगा तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी साठ। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि फाइव स्टार थ्री फोर से फाइव सेवन ग्यारह से विभाज्य हो तो स्टार के स्थान पे कौन सा अंक आएगा। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन लिखा है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसके पहले मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व कराया था। सबसे पहले इस क्वेश्चन को योग के रूप में लिख देते हैं, तो five plus star plus three plus four plus five plus seven, इस टाइप से इसको लिख दिए। इसके बाद जो सम स्थान पे है उसको अलग कर लेंगे और जो विषम स्थान पे है उसको अलग कर देंगे। तो सम स्थान पे कौन कौन सा है, सम स्थान मतलब जो दो चार और छः स्थान पे हो, तो दो दो स्थान पे कौन सा है, ये स्टार है, इसके बाद चार है, इसके बाद छठवें स्थान पे सात है। तो स्टार प्लस फोर प्लस सेवन, इसको जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह प्लस स्टार। ठीक है, चार और ग्यारह मिलके चार और सात मिलके ग्यारह हो गए, तो ये इक्वेशन नंबर वन आ गया। ठीक है, ग्यारह प्लस स्टार ये सम संख्या का इक्वेशन आ गया। इसके बाद विषम संख्या का इक्वेशन क्या होगा, विषम संख्या का इक्वेशन होगा फाइव थ्री और फाइव। ठीक है, ये विषम संख्या मतलब एक तीन और पाँचवें स्थान पे आए हुए अंक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा फाइव थ्री फाइव। ठीक है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा तेरह, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर टू आ गया जो कि विषम संख्या का इक्वेशन है। अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को आपस में घटा देंगे। इक्वेशन नंबर वन क्या, क्या था, ग्यारह प्लस स्टार, ये इक्वेशन वन था, और तेरह इक्वेशन नंबर टू था। ये सम संख्या का था और ये विषम संख्या का इक्वेशन था। अब इन दोनों को आपस में घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह प्लस स्टार माइनस तेरह बराबर जीरो। तो यहाँ पर स्टार कितना आ जाएगा, स्टार माइनस टू, जब माइनस तेरह से प्लस ग्यारह जाएगा तो यहाँ पर माइनस टू आ जाएगा बराबर जीरो। तो स्टार की वैल्यू कितनी आ जाएगी, स्टार की वैल्यू आ जाएगी दो, ठीक है, अर्थात स्टार की वैल्यू दो रहेगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है एक पेड़ पर कुछ तोते बैठे हैं तथा पेड़ के नीचे बकरियां चर रही हैं, उनके सिरों की संख्या पैंतीस है तथा पैरों की कुल संख्या नब्बे है, तो तोतों की संख्या बताइए। सबसे पहले हमने मान लिया कि तोते एक्स हैं, तोते के एक्स से दर्शा दिया और बकरियों को वाई से दर्शा दिया। दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि तोतों तोते और बकरी के सिर तो एक ही रहेंगे, अर्थात एक्स प्लस वाई बराबर पैंतीस, ये इक्वेशन नंबर वन आ गया, ठीक है। जैसा बोला क्वेश्चन उसी टाइप से इसको सॉल्व किया हम हमने कर दिया एक्स प्लस वाई बराबर पैंतीस, ये उनके सिरों की कुल संख्या है, ठीक है। अब इसके बाद क्या बोला, पैरों की कुल संख्या नब्बे है, तो तोते के दो पैर होते हैं और बकरियों के चार पैर होते हैं, तो तोते के दो पैर हो गए और बकरी के कितने पैर हो गए, चार पैर हो गए, बराबर नब्बे, ये क्वेश्चन पे दिया है, ठीक है। अब ये इक्वेशन नंबर टू है, लेकिन इसको थोड़ी छोटा कर लेते हैं। छोटा कैसे करेंगे, इक्वेशन नंबर टू पे इक्वेशन नंबर टू पे दो का भाग दे देंगे। इक्वेशन नंबर टू पे जैसे दो का भाग देंगे तो कैसा आ जाएगा, एक्स प्लस टू वाई बराबर पैंतालीस, ठीक है। आप इसे सॉल्व कर सकते हैं घर पे। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा दोस्तों, जैसे दो का भाग देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा x plus two y plus पैंतालीस, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर वन और ये इक्वेशन नंबर टू है, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर टू है और ये इक्वेशन नंबर वन है। अब इन दोनों को आपस में घटा देते हैं। इक्वेशन नंबर वन क्या था, एक्स प्लस वाई बराबर पैंतीस, और इक्वेशन नंबर टू अभी आया था, क्या आया था, एक्स प्लस टू वाई बराबर पैंतालीस। अब इसको आपस में घटा देना है, तो x और ये आपस में कट जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस आ जाएगा, और यहाँ पर भी माइनस आ जाएगा। अब यहाँ पर कितना आएगा, जब दो वाई से एक वाई चला जाएगा तो यहाँ पर माइनस वाई आएगा, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस पैंतालीस से प्लस पैंतालीस जाएगा तो यहाँ पर माइनस दस आएगा, ठीक है। तो y बराबर कितना आ जाएगा, दस। जो y बराबर दस है ये किसकी संख्या है, बकरी की संख्या है। Y बराबर दस ये बकरी की संख्या को प्रदर्शित करता है, ठीक है। लेकिन अपने को तोते की संख्या को बताना है, तो इक्वेशन नंबर वन पे y की वैल्यू को रख देते हैं। इक्वेशन नंबर वन क्या था, x plus Y बराबर पैंतीस, जैसे ही x की वैल्यू y की वैल्यू इस पर रखेंगे तो x की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। Y की वैल्यू कितनी है दस, यहाँ पर पैंतीस लिख दिए तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी पैंतीस में से जब दस जाएगा तो पच्चीस आ जाएगी, x बराबर पच्चीस। ये तोते की संख्या है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक से लेकर सौ तक कितनी अभाज्य संख्या है? अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? अभाज्य संख्या वे संख्याएं होती हैं जिन, जिनके केवल दो गुणनखंड होते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन लिखा है और यहाँ पे सात लिखा है। ठीक है, तो आप देखेंगे तीन में सिर्फ तीन का भाग जा सकता है और एक का भाग जा सकता है। इसी प्रकार सात में सिर्फ सात का भाग जा सकता है और एक का भाग जा सकता है। अर्थात वे संख्याएं जिसमें जिसके केवल दो गुणनखंड हो, उसके अलावा उसका कोई और गुणनखंड न हो, अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। तो एक से लेकर सौ तक कितनी अभाज्य संख्याएं होंगी? एक से लेकर सौ तक, तो एक ही हो गए और सौ ही हो गए, इनके बीच हमेशा पच्चीस अभाज्य संख्याएं रहती हैं। ठीक है, एक से सौ तक पच्चीस अभाज्य संख्याएं रहेंगी। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है दोस्तों, और इसी टाइप पे पूछ लेता एक से पचास तक कितनी अभाज्य संख्या रहती हैं, तो उसका आंसर रहता है दोस्तों पंद्रह। ठीक है, एक से पचास तक पंद्रह अभाज्य संख्याएं रहती हैं। ठीक है दोस्तों, अब हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि इक्यावन से सौ तक कितनी अभाज्य संख्याएं रहती हैं, ये हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यदि कोई संख्या इकतीस से उतनी बड़ी है जितनी वह पचहत्तर से छोटी है तो वह संख्या कौन सी होगी? बहुत ही इजी क्वेश्चन दोस्तों, अक्सर पूछा जाता है। सबसे पहले क्या करेंगे, इकतीस और पचहत्तर को आपस में जोड़ देंगे। इकतीस प्लस पचहत्तर, इन दोनों को आपस में जोड़ने के बाद दो का भाग दे देंगे तो वह संख्या आ जाएगी। अब इकतीस और पचहत्तर को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ छः। एक सौ छः में दो का भाग दे देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तिरपन। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक विद्यार्थी ने किसी संख्या को पाँच बटे तीन से गुणा करने के स्थान पर तीन बटे पाँच से कर दिया तो परिकलन में कितनी त्रुटि है? दोस्तों अक्सर ऐसी गलतियां हो जाती हैं, तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? हमने सबसे पहले माना कि वह संख्या x है। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, पाँच बटे तीन एक्स। जैसा क्वेश्चन बोल रहा है सेम टू सेम वैसे ही सॉल्व करना है। इसके बाद क्या करेंगे, तीन बटे पाँच से भी गुणा कराएंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री एक्स बटे पाँच। अब इन दोनों को आपस में घटा देंगे, इन दोनों को आपस में घटाएंगे तो कितना आएगा, आगे तीन और पाँच के एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह। ठीक है, अब इसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस एक्स माइनस नौ एक्स यानी कि सोलह एक्स बटे पंद्रह। ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो सोलह एक्स बटे पंद्रह आ जाएगा। ठीक है, ये अपनी वैल्यू आ गई। अब इसके बाद हम जानते हैं कि किसी भी संख्या का प्रतिशत निकालते हैं तो उसमें सौ को गुणा कराते हैं और जो प्रारंभिक संख्या रहती है उसका भाग दे देते हैं। तो अपनी वैल्यू कितनी आई थी अभी, सोलह एक्स बटे पंद्रह, इसमें सौ को गुणा करा देते हैं और इसके बाद प्रारंभिक संख्या का भाग देते हैं। प्रारंभिक संख्या कितनी थी, पाँच एक्स बटे तीन। ठीक है, ये अपनी प्रारंभिक संख्या थी। बस इसको सॉल्व कर देना है। सॉल्व कर देते दोस्तों, सोलह एक्स गुणे पे सौ रहेगा। दोस्तों यहाँ पर तीन है, ये तीन ऊपर चला जाएगा और बाकी ये वाली संख्या पूरी नीचे आ जाएगी। ठीक है, यहाँ पर तीन चला गया। अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, पंद्रह इंटू फाइव एक्स, बस इतना आ गया। सबसे पहले एक्स से एक्स कट गया। अब इसके बाद जब सौ में पाँच का भाग जाएगा तो कितना बचेगा, बीस बचेगा। अब इसके बाद फिर से पाँच का भाग लगा देते हैं तो यहाँ पर कितने बचे, पाँच तीन पंद्रह और पाँचों को बीस। ठीक है, अब इसके बाद तीन एक कट गया और तीन ये कट गए तो यहाँ पर कितने बचे दोस्तों, चार बचा और यहाँ पर सोलह बचा। ठीक है, अब सोलह और चार का आपस में गुणा होगा तो कितना बचेगा, सोलह और चार का आपस में गुणा हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा चौंसठ प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, आप इस कैलकुलेशन को आप इसे सॉल्व करिएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है दोस्तों, चौंसठ परसेंट की त्रुटि रहेगी। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यदि एक भिन्न का अंश बीस प्रतिशत और हर पच्चीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो परिणाम स्वरूप वह भिन्न तीन बटे पाँच है, तो वह मूल भिन्न क्या होगा। सर्वप्रथम हमने माना कि वह मूल भिन्न एक्स अपान वाई होगा। इसके बाद बोला है उसका अंश बीस प्रतिशत और हर एक सौ पच्चीस प्रतिशत सॉरी पच्चीस प्रतिशत बढ़ा दिया गया। तो दोस्तों जब भी इस टाइप की कंडीशन आती है जिस पे प्रतिशत के रूप में बात हो और बढ़ाने के लिए हो तो क्या करते हैं, उसको सौ के साथ ऐड कर देते हैं। यदि घटाने के लिए बात होती तो उसको सौ के साथ माइनस कर देते। तो इसमें बढ़ाने के लिए बात कर रहा है तो इसको सौ में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस प्रतिशत। ये एक सौ बीस प्रतिशत हो गए और हर कितना हो जाएगा, हर हो जाएगा एक सौ पच्चीस प्रतिशत। ठीक है, इन दोनों को आपस में यहाँ पे गुणा करा देते हैं। तो अंश बोल रहे हैं, अंश कितना हो जाएगा, एक सौ बीस प्रतिशत हो जाएगा बटे हर कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस प्रतिशत। ठीक है, इतना होने के बाद वह भिन्न कितनी हो जाती है, तीन बटे पाँच हो जाती है। ये बताया है कि भिन्न हो जाती है तीन बटे पाँच। अब इसको सॉल्व कर देते हैं तो प्रतिशत से प्रतिशत ये कट गया, प्रतिशत से प्रतिशत ये कट गया। अब दोस्तों अब बचता है, अब अपने को एक्स अपान वाई की वैल्यू प्राप्त करना है। तो एक्स अपान वाई की वैल्यू प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं कि जो एक सौ पच्चीस है, एक सौ पच्चीस और एक सौ बीस, इन दोनों का तिर्यक गुणा करा देते हैं। तिर्यक गुणा कराएंगे तो तीन के साथ एक सौ पच्चीस आ जाएगा और एक सौ बीस के साथ पाँच आ जाएगा। ठीक है, तो तीन बटे पाँच यहाँ पे आ जाएगा एक सौ पच्चीस और यहाँ पे आ जाएगा एक सौ बीस। ठीक है दोस्तों, अब इसे सॉल्व करते हैं। अब इसे सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स अपान वाई बराबर तीन बटे पाँच और यहाँ पे आ जाएगा एक सौ पच्चीस और यहाँ पे आएगा एक सौ बीस, जैसे मैंने बताया था। तो अब इसे सॉल्व कर देते हैं तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तीन से कटेगा तो यहाँ पर चालीस आ जाएगा, एक सौ बीस कटेगा तो चालीस आएगा और जब पाँच से एक सौ पच्चीस कटेगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। ठीक है, पच्चीस बटे चालीस आया। एक्स अपान वाई की वैल्यू कितनी आई, पच्चीस बटे चालीस। अब पाँच का भाग लगा देते हैं तो पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है। अर्थात एक्स अपान वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी पाँच बटे आठ, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, ठीक है। सबसे पहले हमने मान मान लिया कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर एक्स आएगा, ठीक है। एक्स का का मतलब क्या होता है, गुणा, ये गुणा हो गया तीस प्रतिशत बोला, प्रतिशत की जगह क्या लिख सकते हैं, सौ लिख सकते हैं, ये हो गया। इसके बाद प्लस लगा दिए, इसके बाद चौंसठ है, चौंसठ का पाँच बटे आठ, ये उसी तरह कर दिए दोस्तों। इसके बाद था एक सौ इक्कीस। अब इसे सॉल्व कर देना बस, इसका आंसर आ जाएगा। एक्स से एक जीरो से एक जीरो एक कट गया, इसके बाद एक गुणे में है तो इसलिए कट जाएगा, तो आठ एकम आठ, आठ अठाई चौंसठ, यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों आठ और पाँच का आपस में गुणा होगा तो चालीस आ जाएगा, चालीस प्लस यहाँ पे कितना आ जाएगा three by ten into x, ठीक है, इतना आ गया। और यहाँ पर एक सौ इक्कीस तो बना रहेगा। अब इसके बाद क्या करते हैं, चालीस का पक्षांतर कर देंगे तो क्या हो जाएगा थ्री एक्स बटे दस बराबर एक सौ इक्कीस माइनस चालीस, ठीक है। तो जब एक सौ इक्कीस से चालीस घटाएंगे तो लगभग कितना आ जाएगा दोस्तों, इक्यासी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा इक्यासी, इक्यासी आ गया और यहाँ पर थ्री एक्स बटे टेन तो दिया है। अब एक्स की वैल्यू को फाइंड कर लेना है। एक्स की वैल्यू को फाइंड करेंगे, कैसे करेंगे, तो यहाँ पास थ्री एक्स बटे टेन बराबर इक्यासी दिया है, एक्स की वैल्यू को फाइंड करना है तो पक्षांतर कर देते हैं, मतलब तिर्यक गुणा कर देते हैं, तो एक्स बराबर इक्यासी इंटू टेन बटे तीन। जब इक्यासी को तीन से काटेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पास सत्ताईस आ जाएगा। अब सत्ताईस और दस का गुणा होगा तो आपस में कितना हो जाएगा, सत्ताईस और दस का आपस में गुणा कराएंगे तो दो सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है दोस्तों। आप इस कैलकुलेशन को अपने कॉपी भी करिएगा, राइट आंसर रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक्स अनुपात वाई बराबर दो बटे दो अनुपात तीन और वाई अपन अनुपात जेड बराबर दो अनुपात एक, तो एक्स अनुपात वाई अनुपात जेड अनुपात बताइए, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन अक्सर आते रहते हैं। तो सबसे पहले अपने को एक्स वाई और जेड की वैल्यू को प्राप्त करना है, तो एक्स अनुपात वाई अनुपात और जेड अनुपात इस टाइप से इसे लिख दिए। एक्स अपान वाई कितना है, यहाँ पर था दो अनुपात तीन और वाई वाई अनुपात जेड कितना था दो अनुपात एक। अब क्या करना है, जो लेफ्ट तरफ है और जो राइट तरफ है उसको उसी टाइप से लिख देते हैं। जैसे यहाँ पर तीन है तो तीन के आगे तीन ही रहेगा और दो के आगे दो ही रहेगा, ठीक है। अब इन दोनों का आपस में गुणा करा देते हैं, जैसे दो का दो का में गुणा होगा तो कितना आएगा, चार आ जाएगा, यहाँ पे अनुपात है। अब तीन का गुणा फिर से तीन का गुणा दो में होगा तो यहाँ पर छः आ जाएगा और तीन का गुणा एक से होगा तो यहाँ पर तीन आ जाएगा, ठीक है।
I repeat, फिर से मैं कर देता इसे। सबसे पहले क्या करते हैं, एक्स वाई और जेड को अनुपात के रूप में लिख दिए। एक्स और वाई की वैल्यू कितनी है, दो अनुपात तीन, और वाई और जेड की वैल्यू कितनी है, दो अनुपात एक। अब जो लेफ्ट तरफ है तो उसको लेफ्ट तरफ उसी संख्या को लिख देते हैं और जो राइट तरफ है उसी संख्या को लिख देते हैं। जैसे यहाँ पर तीन है तो तीन के आगे तीन ही लिख देंगे और यहाँ पर दो है तो दो के आगे दो ही लिख देंगे। अब इन दोनों का आपस में गुणा करा देंगे, बस कुछ नहीं करना, आपस में गुणा करा देना है। तो दो का साथ दो का गुणा होगा तो चार आ जाएगा। अब तीन के साथ दो का गुणा हो जाए तो होगा तो छः आ जाएगा। अब तीन के साथ एक का गुणा होगा तो तीन आ जाएगा, ठीक है। अर्थात ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है दोस्तों। I hope आप सभी लोग समझ गए होंगे, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो संख्याओं का औसत और अन्य तीन संख्याओं का औसत तीन है तो इन पांच संख्याओं का औसत क्या होगा। बहुत ईजी क्वेश्चन दोस्तों, पांच संख्याओं का औसत बोला है तो पांच पांच संख्याओं का औसत होगा, औसत होगा यहाँ पर संख्या दोस्तों पांच संख्याओं का औसत है। सबसे पहले दो संख्या लिखा है, दो इंटू आठ प्लस और तीन संख्याओं का औसत तीन इंटू तीन बटे पाँच हो जाएगा, बस इसका आंसर आ गया। अब यहाँ पर सोलह हो जाएगा, आठ दूनी सोलह और तीन तिकाई नौ, सोलह और नौ मिलके आपस में कितने हो जाएंगे पच्चीस, ठीक है। इसे मैं कर देता हूँ सोलह प्लस नौ बटे पाँच, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों पच्चीस, पच्चीस में जब पाँच का भाग चला जाएगा तो कितना आ जाएगा पाँच, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। आप इसे सॉल्व करिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, यदि दस वस्तुओं का लागत मूल्य आठ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हो तो उसमें लाभ प्रतिशत कितना होगा। बहुत ईजी क्वेश्चन दोस्तों। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक बहुत ही अच्छा फार्मूला होता है। फार्मूला है क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य इंटू सौ बटे विक्रय मूल्य, एक फार्मूला होता है। इस फार्मूले की मदद से आप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। एक बार फिर से फार्मूले को मैं रिपीट कर देता हूँ, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य इंटू सौ बटे विक्रय मूल्य, ठीक है। अब यहाँ पास इस वैल्यू को रख देते हैं तो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो दस माइनस आठ इंटू सौ बटे कितना था, यहाँ पर कोष्टक कर देते हैं, और यहाँ पर विक्रय मूल्य कितना है आठ है, बस इसका आंसर आ गया। तो दस में से आठ जाएगा तो कितना बचेगा, दो बचेगा, तो दो अपान आठ इंटू सौ, ठीक है। अब दो में आठ का भाग जाएगा तो यहाँ पर चार बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे चार बचा, अब सौ में चार का भाग लगा देंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस सं, सं, दस संतरों का विक्रय मूल्य तेरह संतरों के लागत मूल्य के बराबर है, तदनुसार कितना प्रतिशत लाभ हुआ। सेम टू सेम उसी टाइप का क्वेश्चन दोस्तों। क्या क्वेश्चन था वह, फॉर्मूला क्या था वह वाला, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य इंटू सौ, यहाँ पे क्वेश्चन कर देते, कोष्टक कर देते हैं और यहाँ पे क्या रहता है विक्रय मूल्य। इसको इस फॉर्मूले की मदद से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे ईजिली। चलिए करते हैं। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तेरह माइनस दस बटे दस इंटू सौ। तो यहाँ पे आ गए तीन बटे तेरह में से जैसे दस घटाएंगे, दस घटाएंगे तो तीन बचेगा, तो यहाँ पर आ जाएगा तीन बटे दस, तीन बटे दस इंटू सौ। अब एक जीरो से एक जीरो एक कट गया, अब तीन और दस का आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना बचेगा, तीस प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर रहा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह है, यदि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात पाँच अनुपात तीन है तो हानि का प्रतिशत क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दोस्तों। सबसे पहले हमने मान लिया कि क्रय मूल्य कितना है, पाँच है। ठीक है, क्रय मूल्य पाँच है तो विक्रय मूल्य कितना होगा, चार होगा। ठीक है ना, वही तो बताया है, क्रय मूल्य अनुपात विक्रय मूल्य कितना दिया है, पाँच अनुपात चार। तो हमने मान लिया कि क्रय मूल्य पाँच है और विक्रय मूल्य चार है। ठीक है, इतना अपने को मान लिया। तो हम देखते हैं कि क्रय मूल्य ज़्यादा है विक्रय मूल्य से, इसलिए हानि होगी। हानि कितनी की हो गई, जब पाँच में से चार को घटा देंगे तो हानि एक की हो गई। ठीक है, अब अपने को हानि प्रतिशत निकालना है। तो हानि प्रतिशत का सूत्र क्या होता है, हानि प्रतिशत का सूत्र होता है हानि बटे क्रय मूल्य इंटू सौ। ठीक है दोस्तों, यहाँ से एक क्वेश्चन निकल के आता है कि लाभ और हानि की गणना किस मूल्य पर की जाती है, तो उसका आंसर रहेगा हमेशा क्रय मूल्य पर की जाती है। तो हानि यहाँ पर कितने है दोस्तों, हानि है एक, क्रय मूल्य कितना था मैंने बताया था पाँच, और यहाँ पर सौ तो लिखा ही रहेगा, तो सौ में जब पाँच का भाग लगा देंगे तो बीस आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक दुकानदार छः खिलौने लेने पर दो खिलौने मुफ्त देता है, तो बताइए ग्राहक को कितने प्रतिशत की छूट प्राप्त होती है। बहुत ईजी क्वेश्चन। सबसे पहले क्या करते हैं, जो मुफ्त में देता है, ठीक है, मुफ्त वाली मुफ्त वाली वस्तु वस्तु इंटू सौ बटे टोटल वस्तुओं की संख्या, कुल वस्तुओं की संख्या। ठीक है, ये एक फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले की मदद से आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकेंगे। क्या है दोस्तों फॉर्मूला क्या है, मुफ्त वाली वस्तुओं की संख्या इंटू सौ बटे कुल वस्तुओं की संख्या। तो यहाँ पे मुफ्त वाली वस्तु कौन सी है, यहाँ पर मुफ्त वाली वस्तु है दो, ठीक है, इंटू कर दिए सौ। इसके बाद कुल वस्तु क्या होगी, तो कुल वस्तु क्या होगी दोस्तों, यहाँ पे छः छः खिलौने तो दो ही दे ही रहा है, साथ ही साथ दो खिलौने और दे रहा है, तो छः और दो आपस में कुल वस्तु हो जाएगी। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो मुफ्त वाली वस्तु है दो इंटू कर दिए सौ इसके बाद है दोस्तों टोटल वस्तुओं की संख्या, तो छः वस्तु तो दे ही रहा था, साथ ही साथ दो वस्तु और दे दिया मुफ्त में, तो कितने हो गए दोस्तों, ये हो गए टोटल आठ हो गए। तो अब इसे सॉल्व कर देते हैं, दो बटे आठ इंटू सौ, तो दो में जब आठ का भाग जाएगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों, चार आ जाएगा। अब सौ में चार का भाग जाएगा तो कितना बचेगा, पच्चीस, ठीक है, पच्चीस परसेंट इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, सेम टू सेम वैसा ही क्वेश्चन है। इसमें बोला है कि जब सुनीता बारह चूड़ियाँ खरीदती हैं तो उसे तीन चूड़ियाँ मुफ्त मिलती है, तो कितने कितने प्रतिशत की छूट मिलती है। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया था, मुफ्त वाली वस्तु लिखते हैं, तो ये मुफ्त वाली वस्तु हो गई तीन, इंटू करते हैं सौ। इसके बाद क्या बताया था मैंने, टोटल वस्तुओं की संख्या, तो यहाँ पास बारह और तीन आपस में मिलेंगे तो ये टोटल वस्तु हो जाएगी। यहाँ पास हमने लिख दिया पंद्रह, अब तीन एकम तीन और तीन पचे पंद्रह। अब सौ में जब पाँच का भाग लगाएंगे तो कितना आ जाएगा, जैसे सौ में पाँच का भाग लगाएंगे तो यहाँ पास आ जाएगा बीस, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर रहा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मूल एक मूलधन एक वर्ष में मूलधन और मिश्रधन का अनुपात कितना है, दस अनुपात बारह है, तो ब्याज की दर बताइए। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन में बोला है एक वर्ष में मूलधन और मिश्रधन का आपस में अनुपात कितना है, दस अनुपात बारह है, तो आज के आज की दर बताइए। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आया है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमने माना कि मूलधन कितना है दस और मिश्रधन कितना हो गया बारह हो गए। ठीक है, हमने सबसे पहले मान लिया कि मूलधन मूलधन हो गए दस और मिश्रधन हो गया बारह। ठीक है, मूलधन दस हो गए और मिश्रधन बारह हो गए। तो आप देख रहे होंगे कि मिश्रधन ज़्यादा है और मूलधन कम है, तो इससे हम क्या निकाल सकते हैं, इससे हम निकाल सकते हैं ब्याज। ठीक है, ब्याज का मतलब क्या होता है, मिश्रधन से मूलधन को घटा देते हैं। तो मिश्रधन कितना था, बारह था और मूलधन कितना था दस, तो यहाँ पर कितने आ गए, ब्याज कितना आ गया दो। ठीक है, ब्याज अपनी आ गई दो। अब अपने को दर निकालना है, दर का सब सूत्र क्या होता है, दर बराबर होता है दर प्रतिशत बराबर ब्याज इंटू सौ बटे मूलधन इंटू समय। दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पे समय कितना दिया है, यहाँ पे समय दिया है एक वर्ष, आप इसे सुधार लीजिएगा, एक वर्ष समय दिया है। ठीक है, समय यहाँ पास एक वर्ष दिया है। ठीक है, अब इस फॉर्मूले पे मान रख देते हैं। अभी हमने ब्याज कितने निकाले थे, ब्याज निकाले थे दो। ठीक है, इंटू कर दिए सौ। ठीक है, अब इसके बाद मूलधन कितना था, मूलधन था दस और समय कितना है एक, बस तो दो एकम दो और दो पंचे दस। अब सौ में पाँच का भाग लगा देंगे तो कितना आ जाएगा बीस। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई धनराशि 25 वर्षों में तिगुनी हो जाए तो इसके लिए साधारण ब्याज की दर क्या होगी। बहुत ही अच्छी ट्रिक दोस्तों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक है। इस क्वेश्चन, उस ट्रिक की मदद से आप इस क्वेश्चन को मात्र पाँच सेकंड पे सॉल्व कर सकेंगे। ठीक है, ट्रिक क्या है दोस्तों, सबसे पहले रहता है जितने भी गुना होता है, ठीक है, तो गुना माइनस वन गुना माइनस वन इंटू सौ बटे यहाँ पास दर बोला है, ठीक है, दर बोला है तो यहाँ पर समय आएगा। यहाँ यदि यदि यहाँ पर समय होता है तो यहाँ पर दर आ जाता है, बस इतना अंतर है। यहाँ पर दर और समय दोनों लिख सकते हैं आप, ठीक है, जो दिया है उसके हिसाब से इस फॉर्मूले को बना लेना है। फॉर्मूला क्या है दोस्तों, गुना माइनस एन गुना माइनस एन इंटू सौ बटे समय या दर, ठीक है, समय या दर दो में से एक चीज़ रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पर गुना बोल रहा है, जैसे यहाँ पर लिखा तीन गुना, तिगुनी मतलब तीन गुना, ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हैं उसकी मदद से। तिगुनी बोला है मतलब तीन माइनस वन इंटू सौ, इसको कोष्टक में कर लिए, और यहाँ पास कितना बोला है दोस्तों, यहाँ पर समय दिया है तो यहाँ पर समय कितना आ जाएगा पच्चीस। तो तीन में से जब एक जाएगा तो कितना बचेगा, जब तीन में से एक जाएगा तो बचेगा दो, और यहाँ पर पच्चीस तो रहेगा ही, और इंटू में सौ है तो कितना बचा पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस चौको सौ, तो दो और चार आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना बन जाएगा आठ। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है दोस्तों, एक बार मैं इसका फिर से फॉर्मूला बता देता हूँ। फॉर्मूला क्या है दोस्तों, गुना माइनस गुना माइनस वन इंटू सौ बटे समय या दर, जो भी दी रहती है उसके हिसाब से इसको परिवर्तित कर लेना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम टू सेम वैसे ही है। कितने वर्षों में कोई धनराशि पच्चीस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से तीन गुनी हो गई। दोस्तों इस पर समय पूछा है, ठीक है, अपने को समय निकालना है तो बस वहाँ पास समय की जगह दर आ जाएगा, तो उसी वाले फॉर्मूले पे मान रख देते हैं। यहाँ पर तीन गुनी बोला है तो तीन माइनस वन इंटू सौ, और यहाँ पास क्या बोला है दोस्तों, यहाँ पर अपने को दर दिया तो यहाँ पर दर लिख दिया, और यहाँ पर समय तो रहेगा ही, समय निकाल रहे हैं तो ठीक है। तो अब इसे सॉल्व कर देते हैं। तो सॉल्व करेंगे तो कैसा आएगा, सबसे पहले दो इंटू पच्चीस इंटू सौ, ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ पास करेंगे तो पच्चीस एकम पच्चीस और यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस चौको सौ, अर्थात आठ वर्ष आएगा। ठीक है, दो और चार का आपस में गुणा होगा तो आठ आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, यदि राम और राम श्याम सुरेश किसी कार्य को चार पाँच और दस दिन में पूरा करते हैं तो वे तीनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन आ गया। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, क्वेश्चन के लिए एक फॉर्मूला होता है A into B into C बटे A B plus B C plus C A. इस फॉर्मूले की मदद से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे बहुत ईजी तरीके से। ठीक है, तो हमने राम को मान लिया ए, श्याम को मान लिया बी और सुरेश को मान लिया सी। तो चार इंटू पाँच इंटू दस, ठीक है, अब यहाँ पास ए बी मिला है मतलब चार इंटू पाँच प्लस बी सी मतलब पाँच इंटू दस, पाँच इंटू दस, और यहाँ पर सी ए लिखा मतलब दस इंटू चार, दस इंटू चार। दोस्तों आप इसे सॉल्व करिएगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा दोस्तों, चार पाँच और यहाँ पे आ गए दस। ठीक है, इतना आ गया। अब इसे सॉल्व कर देना है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा दोस्तों, ए बी की वैल्यू आ गई बीस और इसकी आ गई दोस्तों बी सी की वैल्यू आ गई पचास और इसकी वैल्यू आ गई चालीस। ठीक है, अब इसे सॉल्व कर देना है तो इन दोनों इन सभी को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, इन सभी को आपस में जोड़ेंगे तो एक सौ दस आ जाएगा, चार पाँच और दस रहेगा और यहाँ पास आ जाएगा एक सौ दस। एक जीरो से एक जीरो एक कट गया, एक जीरो से एक जीरो एक कट गया, अर्थात यहाँ पर कितना आ जाएगा बीस बटे ग्यारह। ठीक है, लेकिन दोस्तों एक क्वेश्चन तो सही हो गया, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से सही हो गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट रहेगा। लेकिन इस टाइप इसे एक और प्रकार से लिख सकते हैं, किस टाइप से लिख सकते हैं, बीस में ग्यारह का भाग लगा देंगे तो कुछ इस टाइप से लिख सकते हैं। ठीक है, एक सही नौ बटे ग्यारह, इस टाइप से भी ऑप्शन को दे सकता है, अर्थात ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करेगा कि आंसर क्या रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बाईस आदमी किसी काम को आठ दिन में पूरा करते हैं तो कितने आदमी उस काम को बारह दिन में पूरा करेंगे। बहुत ईजी क्वेश्चन। सबसे पहले क्या करते हैं, बाईस और अठारह को आपस में गुणा कराते हैं, बाईस और अठारह को आपस में गुणा करा दिए। हमने मान लिया कि एक्स एक्स आदमी और लगेंगे, एक्स इंटू बारह, बस इसको सॉल्व करना है, एक्स की वैल्यू को फाइंड करना है। तो एक्स को छोड़ के यहाँ तरफ उसको तिर्यक गुणा करा देते हैं, तो बाईस इंटू अठारह बटे बारह, ठीक है, यहाँ एक्स आ गए। ठीक है, अब यहाँ पर तीन का भाग लगा दे, तीन चौको बारह और तीन छंग अठारह, तो यहाँ पर कितना आ गया दोस्तों, बाईस इंटू छः बटे चार, और यहाँ तो एक्स आई है, तो फिर से यहाँ पर दो का भाग लगा देंगे, दो का भाग लगाएंगे तो यहाँ पर दो आ गए और यहाँ पर तीन आ गए। ठीक है, अब इसके बाद दो का भाग फिर लगाए तो यहाँ पर कितना आएगा ग्यारह, और यहाँ पर कितना आ जाएगा ग्यारह और तीन का आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों तैंतीस, ग्यारह और तीन का आपस में गुणा कराए तो तैंतीस हो गए। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले क्या करना है, आदमी और दिन का आपस में गुणा करा देना है। ठीक है, मैन इंटू M one into D one और M two into D two, ये इसका फॉर्मूला होता है। ठीक है, इसकी मदद से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, यदि एक व्यक्ति स्थान ए से स्थान बी तक छः किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तथा स्थान बी से स्थान ए तक तीन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है तो औसत चाल क्या रहे। तो औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है, औसत चाल बराबर टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई। ठीक है, एक फार्मूला होता है, इस फार्मूला की मदद से आप औसत चाल निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर टू यहाँ हो गया, एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ के पास होगी एक्स की वैल्यू छः और वाई की वैल्यू कितनी होगी, तीन होगी, ये लिख दिए। अब इसके बाद एक्स प्लस वाई मतलब छः प्लस तीन, इसको सॉल्व कर दीजिए बस। तो यहाँ पास सॉल्व करते हैं इसे, दो इंटू छः इंटू तीन और छः और तीन आपस में मिलकर कितने हो गए नौ। अब इसे भाग लगा देते हैं तो तीन एकम तीन, तीन तिकाई नौ, ठीक है, तीन एकम तीन और तीन दूने छः, तो दो और दो का आपस में गुणा होगा तो कितना हो जाएगा चार किलोमीटर पर ओवर। ठीक है, फॉर्मूला क्या होता है औसत चाल का, टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई। इस फॉर्मूले की मदद से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक रेलगाड़ी 450 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार करती है। यदि रेलगाड़ी 150, 150 मीटर लंबी है तो उसकी चाल ज्ञात कीजिए। तो चाल का सूत्र क्या होता है, चाल का सूत्र होता है दूरी बटे समय। ठीक है, चाल का सूत्र होता है दूरी बटे समय। तो यहाँ पर दूरी क्या होगी, तो यहाँ पर दूरी क्या रहेगी, रेलगाड़ी की लंबाई, रेल की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई, ये अपनी दूरी कहला जाएगी। ठीक है, प्लेटफॉर्म की लंबाई आप इसे समझ सकते हैं, ये रेलगाड़ी की लंबाई है प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई। तो यहाँ पर देखेंगे 450 मीटर प्लेटफॉर्म है और रेलगाड़ी कितनी लंबी है, 150 मीटर। अब 450 और 150 मिलके आपस में कितने हो गए, 600। ठीक है, तो दूरी मिल गई दोस्तों 600, अपनी दूरी मिल गई। ठीक है, अब अपने को आसानी से इसे हल कर सकते हैं। तो चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दोस्तों दूरी बटे समय, दूरी बटे समय। ठीक है, तो दूरी यहाँ पर कितनी है 600 और समय कितना है, समय है 20 सेकंड, यहाँ पर लिखा है 20 सेकंड। बस इसे सॉल्व कर दीजिए तो एक कट गए, एक कट गए, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 60 में जैसे ही दो का भाग दे देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 30। ठीक है, option number one is the correct answer. ठीक है दोस्तों, 30 मीटर प्रति सेकंड इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक रेलगाड़ी बिना रुके 90 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती है, यदि वह बीच में रुक जाती है तो रुक रुक कर जाती है तो 75 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत चाल से पूरी करती है। तो बताइए प्रति घंटे वह कितने मिनट रुकती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, और देखने में बड़ा लगती है लगता है लेकिन सॉल्व करने में बहुत ही छोटा है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या है, चालों में अंतर बटे प्रारंभिक चाल इंटू साठ। ठीक है, फॉर्मूला क्या होता है, चालों में अंतर में अंतर बटे प्रारंभिक चाल प्रारंभिक चाल इंटू साठ। ठीक है, क्या है दोस्तों फॉर्मूला, चालों में अंतर इंटू साठ बटे प्रारंभिक चाल। इस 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 फॉर्मूले की मदद से आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर चालों में अंतर क्या हो जाएगा, आप यहाँ पर देख रहे हैं चाल कौन सी है, यहाँ पर नब्बे है और यहाँ पर पचहत्तर है। तो नब्बे माइनस पचहत्तर, नब्बे माइनस पचहत्तर इंटू सौ, सॉरी दोस्तों यहाँ पर साठ है, नब्बे इंटू पचहत्तर इंटू साठ बटे यहाँ पर प्रारंभिक चाल कितनी है, प्रारंभिक चाल है नब्बे। ठीक है, मैंने फॉर्मूला बताया था चालों में अंतर इंटू साठ बटे प्रारंभिक चाल। इस फॉर्मूले की मदद से आप इसे आसानी से हल कर सकते हैं। तो अब यहाँ यहाँ पास नब्बे में से जब पचहत्तर जाएगा तो कितना बचेगा, नब्बे से पचहत्तर जाएगा तो पंद्रह बचेगा। तो पंद्रह माइनस सॉरी पंद्रह बटे नब्बे इंटू साठ। ठीक है, तो पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह छक्का नब्बे। ठीक है, तो यहाँ पास छः बचा और यहाँ पास साठ बचा, तो छः साठ में छः का भाग जाएगा तो कितना बचेगा, दस। ठीक है, option number one is the correct answer, अर्थात वह दस दस मिनट रुके रुकती है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नाव न बहते हुए न बहते हुए जल में तेरह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। यदि वह चार किलोमीटर यदि धारा की गति चार किलोमीटर प्रति घंटा है तो अठारह किलोमीटर अनुप्रवाह चलने में नाव को कितना समय लगेगा। ठीक है दोस्तों, आप इसे पढ़िए और इसे कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो सॉल्व करने के लिए करेंगे आ, क्या क्या बोला दोस्तों, अनुप्रवाह में नाव को कितना समय लगेगा। ठीक है, अनुप्रवाह में नाव को समय लगेगा, तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों समय बराबर समय बराबर यहाँ पर दोस्तों देख रहे हैं दूरी कितनी है, दूरी है अड़सठ, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर नाव की चाल तेरह है और यहाँ पर धारा की चाल कितनी है, चार है, तो तेरह और चार आपस में मिल जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा दोस्तों, समय बराबर समय बराबर अड़सठ बटे सत्रह, ठीक है, तेरह और चार मिलके आपस में सत्रह हो गए, तो सत्रह एकम सत्रह और सत्रह चौक अड़सठ, ठीक है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है दोस्तों। एक बार मैं फिर से इसे बता देता हूँ। अनुप्रवाह में नाव की चाल, अनुप्रवाह में नाव की चाल में समय लगेगा, तो समय बराबर, समय बराबर दूरी कितनी है दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे दूरी है अड़सठ किलोमीटर, और चाल कौन कौन सी है दोस्तों, एक नाव नाव की चाल है और एक धारा की चाल है, ठीक है, धारा की चाल है चार, ठीक है, तो तेरह प्लस चार, तो तेरह और चार आपस में मिलकर सत्रह हो गए। अब अड़सठ में सत्रह का भाग लगा देंगे तो कितना बचेगा, चार, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक आयत की लंबाई व चौड़ाई तीस पैंतीस मीटर तथा तीस मीटर है, इसमें पाँच मीटर भुजा की कितनी क्यारियाँ बनाई जा सकती हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहले क्या करते हैं, आयत का आयत का फॉर्मूला क्या होता है क्षेत्रफल का, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, ये होता है आयत का क्षेत्रफल लंबाई इंटू चौड़ाई, ये होता है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, पैंतीस और तीस को आपस में गुणा करा देंगे तो आयत का क्षेत्रफल आ जाएगा। पैंतीस और तीस का आपस में गुणा कराएंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतीस इंटू तीस, ये आयत का क्षेत्रफल आ गया, ठीक है, क्षेत्रफल आयत का। अब इसके बाद क्या बोल रहे हैं, पाँच मीटर भुजा की वर्गाकार क्यारियाँ बनाई जाती हैं, ठीक है, वर्गाकार क्यारियाँ बनाई जाती हैं। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल होता है, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, ठीक है, भुजा इंटू भुजा लिख सकते हैं, यानी भुजा इंटू भुजा, ठीक है, ये वर्ग का क्षेत्रफल होता है। तो तो क्यारी की एक भुजा कितनी है, पाँच मीटर, तो पाँच इंटू पाँच, ठीक है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों, वर्ग का क्षेत्रफल आ जाएगा पच्चीस वर्ग मीटर, ठीक है, तो वर्ग पच्चीस वर्ग मीटर वर्ग वर्गाकार क्यारी का क्षेत्रफल आ गया, ठीक है। तो अपने कितनी क्यारियाँ बनाई जा सकती हैं, तो क्यारियों की संख्या लिखेंगे, क्यारियों की संख्या बराबर की संख्या होगी बराबर आगे आयत का क्षेत्रफल रहेगा, आयत का क्षेत्रफल बटे एक क्यारी का, एक क्यारी का क्षेत्रफल, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल कितना आया था, पैंतीस इंटू तीस और एक क्यारी का क्षेत्रफल कितना आया था, पच्चीस, ठीक है, मैंने बताया था पाँच और पाँच का गुणा करा देंगे तो पच्चीस आ जाएगा, क्योंकि क्यारी वर्गाकार है इसलिए वहाँ पर वर्ग का फॉर्मूला लगेगा। तो यहाँ पर पाँच का भाग लगा दें तो पाँच बचे पच्चीस और पाँच छक्का तीस। अब यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों, पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, और सात और छः का आपस में गुणा करा देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, सात इंटू छः बराबर बयालीस, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है। दोस्तों मैंने NCL में कंडक्ट कराए जाने वाले सभी एग्जाम के लिए मैथ, हिंदी, इंग्लिश और मॉडल पेपर से रिलेटेड कई वीडियो को बनाया है। यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उन वीडियो को भी देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का PDF प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से जाके इस वीडियो का PDF प्राप्त कर सकते हैं।